सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम, राम राम। SSC GD 2024 वाली भर्ती का फिजिकल मेडिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सब कुछ एक ही साथ कराया जाएगा। तो इस सारे प्रोसेस में कितने दिन का टाइम लगने वाला है, फिजिकल पास करने के बाद कितने दिन के बाद आपका मेडिकल होगा और क्या मेडिकल के लिए और एक नया एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा, और इस साथ अगर आपको रीमेडिकल मिल जाता है तो रीमेडिकल के लिए कितना दिन आपको मिलने वाला है और एडमिट कार्ड कब से डाउनलोड होना स्टार्ट होने वाला है, सारी जानकारी इस वीडियो में मिल जाएगी। फिक्र ही क्या है बात, जब Sourav Mishra inform YouTube channel आपके साथ आपका भाई है ना, इसमें कोई जरूरत नहीं है। ये वीडियो अपने पूरे दोस्तों को शेयर कर लेना, फिर बहुत सारे दोस्तों का आपका मदद हो जाएगा। पूरी जानकारी आपको देने वाला हूँ ए टू जेड। तो आप सभी को पता है, आप सभी का जो फिजिकल है वो कब से स्टार्ट हो रहा है, तेईस सितंबर 2024 से स्टार्ट हो रहा है, जो कि आठ नवंबर 2024 तक चलने वाला है। इसी के लिए दोस्तों ऑल ओवर इंडिया में आप देख सकते हैं एक सौ पांच सेंटर बनाए गए हैं फिजिकल के लिए, और दोस्तों उनसठ सेंटर ऐसे बनाए गए हैं जहां पे आपका आरएमई होगा, रिव्यू मेडिकल होने वाला है। ठीक है, जिन बच्चों को री मेडिकल मिलेगा उन लोगों के लिए उनसठ सेंटर ऑलरेडी बनाए गए हैं। तो आपका प्रोसीजर क्या होगा, तो मैं आपको बता दूं, जैसे सीआरपीएफ ट्रेड्समैन वाली भर्ती में जिस टाइप का प्रोसीजर हुआ था, सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल वाली जिस भर्ती में जिस टाइप का प्रोसीजर हुआ था, सेम सारा प्रोसीजर यहाँ पे भी होने वाला है। पहले दिन आपका फिजिकल होगा, जैसे ही आप फिजिकल पास करोगे इसके बाद हाइट मेजरमेंट वगैरह आपका हो जाएगा। इसके बाद भैया आपका डीबी होगा, ठीक है, जहां पे आपके पूरे सारे डॉक्यूमेंट को वेरीफाई किया जाएगा। और भैया ये दोस्तों जो तीन प्रोसेस है ये एक दिन के अंदर कंप्लीट हो जाएगा। फिर जो आपका सेकेंड डे होने वाला है, सेकेंड डे से आपका मेडिकल स्टार्ट होगा। और दोस्तों सेकेंड डे को आपको सुबह छह बजे बुलाया जाएगा आराम से, और सुबह छह बजे से भैया आपका मेडिकल स्टार्ट होने वाला है। और मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं तो मैं बता दूं, ये जो दोस्तों उनसठ सेंटर बनाए गए हैं ये दोस्तों आपके रिव्यू मेडिकल के लिए बनाए गए हैं। बात बाकी दोस्तों जो भी बच्चे यहाँ पे फिजिकल पास करेंगे उनका मेडिकल ये एक सौ पांच सेंटर में ही होने वाला है, लेकिन ये एक सौ पांच सेंटर में आपके री मेडिकल सुविधा अवेलेबल नहीं है। तो इन्हीं एक सौ पांच सेंटर में से उनसठ ऐसे कुछ सेंटर है जिनको शॉर्टलिस्ट किया गया है और इन सेंटर में आपके रिव्यू मेडिकल की सुविधा है, इसीलिए दोस्तों ये सारे सेंटर में आपका री मेडिकल होने वाला है। बात बाकी एक सौ पांच सेंटर में जहां पे आप फिजिकल दोगे वहीं पे आपका मेडिकल भी होगा, लेकिन अगर आपको री मेडिकल मिलता है तो उसके लिए उनसठ अलग से सेंटर बनाए गए हैं जिस सेंटर में सुविधा अवेलेबल नहीं है, क्योंकि मैं बता दूं री मेडिकल के लिए जो डॉक्टर की बैच होता है वो अलग बैच होता है और जो आपका मेडिकल करता है वो डॉक्टर का बैच अलग होता है, दोनों अलग अलग होते हैं। तो आपका री मेडिकल सुविधा जो भी आसपास सेंटर में अवेलेबल है वहां पे बच्चों को भेज दिया जाएगा। तो अगर सेंटर पास में हुआ तो आपको दोस्तों एक, एक से दो दिन का टाइम मिलेगा, अगर सेंटर दूर में हुआ तो पांच से लेकर छह दिन का भी आपको टाइम मिल सकता है, कोई भी दिक्कत नहीं है। और इसके लिए स्पेशल दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं नौ नवंबर से लेके, ठीक है, आपका दोस्तों देख सकते हैं इक्कीस नवंबर तक ये सारा चीज प्रोसीजर होगा, तो आपको टाइम मिलेगा अच्छा खासा, इसमें कोई जरूरत नहीं है। ठीक है, तो ये दोस्तों आराम से पांच छह दिन का भी टाइम मिल सकता है अगर सेंटर दूर में रहा तो। और नहीं तो दोस्तों जिस सेंटर में आप मेडिकल दे रहे हो उसी सेंटर में अगर री मेडिकल सुविधा रही तो फिर भैया उसी दिन जिस दिन आपको री मेडिकल मिलेगा उसी दिन आपका दोस्तों और एक बार भी हो जाएगा, ठीक है, वहीं पे री मेडिकल हो जाएगा। तो इस टाइप के सारे प्रोसीजर रहने वाला है। बात बाकी दोस्तों मैं एक चीज और बता दूं, बहुत सारे बच्चों को में एक चीज का डाउट था कि सौरभ भैया अगर हमें खुदा ना खास्ता कभी कभार ऐसा हो जाए कि हमें डीवी वगैरह में कुछ प्रॉब्लम हो तो क्या हमें डायरेक्ट रिजेक्ट कर दिया जाएगा? तो बता दूं जिन बच्चों को डीवी में मतलब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कुछ भी दोस्तों प्रॉब्लम वगैरह फेस करना पड़ रहा है तो डीवी में कुछ भी प्रॉब्लम होगा तो उसको ठीक करने के लिए आपको टाइम मिलेगा दो से लेके तीन दिन, ठीक है। चाहे आपका रेजिडेंट में प्रॉब्लम हो, चाहे डोमिसाइल में प्रॉब्लम हो, चाहे कास्ट सर्टिफिकेट प्रॉब्लम हो, कुछ भी डॉक्यूमेंट का प्रॉब्लम हो, डायरेक्ट रिजेक्शन नहीं है डॉक्यूमेंट में। ये चीज आप याद रखना कि कोई यूट्यूबर ने आपको इन्फॉर्मेशन दी हो चाहे ना दिया हो, मैं दे देता हूँ कि डायरेक्ट रिजेक्शन नहीं है डीवी में, ठीक है। आपको दोस्तों टाइम मिलेगा दो से तीन दिन के अंदर, दो से तीन दिन के अंदर आप डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं कर पाते हो फिर वही आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा हंड्रेड परसेंट, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। बात बाकी दोस्तों मैंने आपको सारी जानकारी दे दी है, अब कुछ और भी जानकारी आपको देता हूं जो कि आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। बात बाकी दोस्तों रिव्यू मेडिकल वगैरह के लिए और दस दिन उन्होंने एक्स्ट्रा लिया है, आप देख सकते हैं ये दस दिन के अंदर भैया सारा रिव्यू मेडिकल वगैरह का सारा लोग टेंशन दूर करेंगे। और देख सकते हैं नौ नवंबर से लेके इक्कीस नवंबर के भीतर सब कुछ निपटा दिया जाएगा। और अगर हम लोग बात करें रिजल्ट डेट के बारे में, तो रिजल्ट भैया चौदह दिन के अंदर लोग डिक्लेयर करेंगे, ठीक है। और एसएससी पूरे फॉर्म में है रिजल्ट डिक्लेयर करने के लिए। एसएससी ऐसा कुछ भी नहीं है कि रिजल्ट वगैरह डिक्लेयर डिक्लेयर करने में डिले आपको देखने को मिलेगा, ऐसे पूरे फॉर्म में आप देख सकते हैं। यहाँ पे आप पूरा डेट वगैरह मेंशन कर दिया गया है कि भैया आपके सात दिसंबर के भीतर आपके रिजल्ट रिलीज कर दिए जाएंगे। तो चौदह दिन के भीतर रिजल्ट आ जाएगा और जनवरी में आप सभी का ज्वाइनिंग होने वाला है। जो भी बच्चे SSC GD 2024 वाली भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, मैं बता दूं सभी के लिए खुशखबरी है, जनवरी लास्ट तक आपके ज्वाइनिंग भी आना स्टार्ट हो जाएगा। और भैया आप लोग ट्रेनिंग भी कर रहे होगे फरवरी के टाइम पे। मैंने आपको पहले ही कहा दिसंबर तक इस भर्ती को कंप्लीट कराने का पूरा दोस्तों आ, पूरा व्यवस्था किया गया है। MHA ministry of home affairs ने पूरा दोस्तों डेटा जारी किया है। और सबसे बड़ी बात है कि अब की बार मेडिकल के लिए कोई भी स्पेशल कट ऑफ नहीं उठ रहा। जो भी बच्चा फिजिकल पास कर जाएगा पहले दिन, ठीक है, वो, वो उस बच्चे को भैया किस चीज के बुलाया जाएगा, डायरेक्ट आपके मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। और वही एडमिट कार्ड रहेगा, सेकेंड एडमिट कार्ड जारी होने की कोई भी चांसेस नहीं है। तो मेरे ख्याल से जो बच्चा भैया फिजिकल पास करेगा सेम दोस्तों एलिजिबल हो जाएगा मेडिकल के लिए। अब मैं दोस्तों आप वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप में से बहुत से स्टूडेंट है जो मुझे कमेंट कर रहे थे कि सौरभ भैया SSC GD 24 25 की नियरली भर्ती एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए one of the best book हमें बताइए जिससे हम पूरे सिलेबस को कंप्लीट कर सके, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का सिलेबस ही कंप्लीट नहीं है। तो सिलेबस बिना कंप्लीट किए आप कुछ भी नहीं कर पाओगे। सिलेबस कंप्लीट करने के लिए चक्षु पब्लिकेशन की one of the best math की बुक आ जाती है, इसमें सात सौ पचास आपको बहुमूल्य क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट सिलेबस के अकॉर्डिंग इस बुक को बनाया गया है। और इस बुक में दोस्तों पूरे सिलेबस को कवर किया गया है। एसएससी जीडी के मैथ के जितना भी दोस्तों आपका सिलेबस है, नंबर सिस्टम, परसेंट है, प्रॉफिट लॉस, ये सब कुछ दोस्तों इस बुक से आप पढ़ सकते हो और पूरे सिलेबस कंप्लीट कर सकते हो। जैसे ये मैथ की इनकी बुक है, वैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं ये इनकी Hindi की बुक आ जाती है। और इसी साथ दोस्तों ये इनकी SAMANYA GYAN और दोस्तों ये आपकी REASONING की बुक आ जाती है। ये सारे बुक से दोस्तों आपने पूरे सिलेबस को आप कवर कर सकते हो कि नाइन्टी परसेंट बच्चों का सिलेबस कंप्लीट नहीं होगा। अब बिना सिलेबस कंप्लीट किए दोस्तों आप एसएससी जीडी की भर्ती में अच्छा नंबर नहीं ला पाओगे। तो सारे बुक का दोस्तों कॉम्बो मिल जाता है और ये पूरे बुक का लिंक दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन आपको मिल जाएगा। आप इसे कॉम्बो में परचेस कर सकते हो और SSC GD 2025 के लिए भर्ती अपने एक सीट पक्का कर सकते हो, कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। Chakshu publication one of the best book है, ये आपके सिलेबस कंप्लीट करने में बहुत ज्यादा मदद करने वाली है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का सिलेबस कंप्लीट नहीं है, बिना सिलेबस कंप्लीट किए भैया कुछ होने वाला नहीं है, इसलिए सिलेबस कंप्लीट करने में पूरी पूरी सहायता कर देगी। चक्षु पब्लिकेशन की one of the best book है, मैथ, REASONING, जीके, जीएस सभी की। तो दोस्तों ये सारे बुक का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, इसे आप दोस्तों ऑनलाइन परचेस कर सकते हो, ऑफलाइन परचेस कर सकते हो।
Then दोस्तों हम चलते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। एडमिट कार्ड हमारा कब तक आएगा? देखिए एडमिट कार्ड के लिए मैं आपको ऑफिशियल जानकारी दे रहा हूं। ये दोस्तों आप देख सकते हैं जो नोटिस जारी हुआ था, ये दोस्तों डिपार्टमेंटल नोटिस है और 100% ओरिजिनल नोटिस है। यूट्यूब पे दोस्तों सबसे पहले मैंने यही आपको नोटिस दिखाया था, आपको इन्फॉर्मेशन दी थी कि फिजिकल वगैरह आपके स्टार्ट हो रहे हैं और उस टाइम पे मैंने आपको सारी जानकारी दी थी। आज मैं आपको बता दूं, इसी नोटिस में मेंशन किया गया 20 दिन के भीतर आपके एडमिट कार्ड रिलीज हो जाएंगे और यहाँ पे आपका डेट जो दिया गया लास्ट वो देख सकते हैं आपके 21 सितंबर 2024 का दोस्तों यहाँ पे डेट दिया गया है, मतलब 21 सितंबर 2024 से पहले पहले आपके एडमिट कार्ड आ जाएंगे। 27 अगस्त से लेकर इक्कीस, 21 सितंबर के बीच में आपका एडमिट कार्ड आने वाला है, मतलब 20 दिन के भीतर। तो एडमिट कार्ड और ज्यादा दिन नहीं, 5 से लेके 6 या दोस्तों 7 दिन के भीतर एडमिट कार्ड आ जाएंगे और एडमिट कार्ड अपना डाउनलोड कर लोगे, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। बात बाकी फिजिकल के ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया हुआ है और एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें ऑपरेशन वगैरह की इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं कि कितना पुराना आपका ऑपरेशन होना चाहिए जिससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और बहुत सारे बच्चों का क्या है ना कि ऑपरेशन ऐसा हुआ है कि उन्होंने डीएनएस का ऑपरेशन किया है, पाइल्स का ऑपरेशन किया है, हाथ का ऑपरेशन किया है, तो उन लोगों को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है। तो उसका पार्ट 2 वाला वीडियो बहुत जल्दी आने वाला है। आप लोगों ने वीडियो में बहुत ज्यादा प्यार किया है। अब की बार जो आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा मेडिकल गाइडलाइन बुक के जरिए दूंगा और वो वीडियो बहुत लंबा होने वाला है। हो सकता है वो वीडियो 1 घंटा या दोस्तों आपके 40 मिनट का हो। उसमें मैं आपको मेडिकल की सारी जानकारी दूंगा ए टू जेड बॉडी को लेके। मैंने आपको कहा है ना 2-3 महीने के अंदर आपका ज्वाइनिंग होगा। इस 3 महीने के अंदर Sourav Mishra इन्फॉर्मेशन जुड़ जाओ, आपको एक एक जानकारी मेडिकल से लेकर फिजिकल तक सब कुछ दूंगा मेरे दोस्त, टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। फिक्र क्या है बात, जब Sourav Mishra inform YouTube channel है आपके साथ, आपका भाई है ना, टेंशन की कोई जरूरत नहीं है, ए टू जेड सारी जानकारी दे दूंगा, ठीक है। इसी टाइप के सारे प्रोसीजर होने हैं और एक सेंटर में लगभग भैया स्टार्ट 1 से लेकर 7 दिन के भीतर 100 से बच्चों का ही होगा। इसके बाद भैया आपके 130 से 140 बंदों का होने वाला है। और ये रहा सब कुछ दोस्तों, यहाँ पे मैंने सारी जानकारी दे दी है। अब मैं आप सभी को एक चीज बोलना चाहता हूँ कि जितने बंदे SSC की तैयारी कर रहे हैं, आप ये चीज मत सोचो कि आप फिजिकल के बाद आपको 4-5 दिन का टाइम मिलेगा। हाँ मुझे पता है यूट्यूब पे बहुत लोग इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं कि फिजिकल पास करने के बाद एक अलग एडमिट कार्ड आएगा, वो एडमिट कार्ड में फिर आप डाउनलोड करोगे, फिर उसके 5-10 दिन के बाद फिजिकल होगा। पर मेरे को जो इन्फॉर्मेशन मिल रहा है कि फिजिकल जैसे आप पास करोगे उसके बाद ही आपका सारा प्रोसेस होने वाला है। और इसके नोटिस में भी साफ साफ मेंशन किया है कि फिजिकल जो पास करेगा वो डीबी के लिए एलिजिबल हो जाएगा। सबसे बड़ी चीज है कि मेडिकल के लिए कोई कट ऑफ ही नहीं उठा है, तो इससे क्या है जो फाइनल कट ऑफ है उसमें बहुत ज्यादा असर पड़ेगा। और आपको क्या लगता है जो 3,46,000 बंदे क्वालिफाई हुए हैं फिजिकल के, सारे बंदे क्या फिजिकल पास हो जाएंगे? मुझे तो नहीं लगता कि सारे बंदे फिजिकल पास होने वाले हैं, क्योंकि आप देख लेना ज्यादातर बच्चे तो जाएंगे भी नहीं। अगली बार क्या था, 1 लाख बच्चे एब्सेंट हो गए थे। अब की बार जो 3 लाख प्लस बंदों को फिजिकल के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है, आपको लगता है 3 लाख बच्चे जाएंगे फिजिकल देने के लिए? ज्यादा से ज्यादा इसमें से कितना बंदे जाएंगे? 2 लाख समथिंग बच्चे जाएंगे। और 2 लाख में से भी आप देख लेना करीबन मेरे अकॉर्डिंग नहीं भी तो 1 लाख से लेके 1.5 लाख बच्चे भैया फिजिकल फेल होने वाले हैं।
बहुत सारे बच्चों को हाइट में प्रॉब्लम होगा, बहुत सारे बच्चों का रनिंग में प्रॉब्लम है, और बहुत सारे बच्चों का ऐसा है कि अंडर वेट कैटेगरी में आते हैं, तो वेट वगैरह में भी आपकी बार और चेस्ट में भी काटा जाएगा, ठीक है। पहले चेस्ट में नहीं काटा जाता, पर आपकी बार चेस्ट में भी बंदों को काटा जाएगा। जो इन्फॉर्मेशन मिल रहा है उसी के अकॉर्डिंग आपको सही जानकारी दे रहा हूँ। और अगर वेट में पास भी कर दिया गया तो उसके दोस्तों फिजिकल के बाद दूसरे दिन ही तो आपका मेडिकल है, तो मेडिकल में वेट वगैरह के चक्कर में भी बच्चों को निकाला जाएगा। जितना हाइट है उसके अनुसार आपका वेट होना चाहिए। एक सौ सत्तर सेंटीमीटर आपका हाइट है तो मिनिमम आपका वेट 55 केजी से लेके 65 केजी के भीतर होना चाहिए, ठीक है। 55 से लेके पैंसठ किलो के भीतर आपका अगर दोस्तों वजन नहीं है तो फिर आपको निकाल दिया जाएगा। वजन के ऊपर मैंने एक अलग से स्पेशल वीडियो बनाया हुआ है, अगर भैया नहीं देखी है तो जाके देख लो, क्योंकि अभी मेडिकल टाइम पे एक एक चीज आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपको देखना बहुत जरूरी है। और मैं ऐसी कोई भी इंफॉर्मेशन आपको नहीं देता जिससे आप मिसगाइड हो और जिससे आपके नौकरी होने में प्रॉब्लम हो। मैं आपको सारी इंफॉर्मेशन जेन्युइन देने की कोशिश करता हूं, जो मुझे दोस्तों मिलता है मैं आपको इन्फॉर्मेशन देता हूं, और जहां से भी हमारी जानकारी मिलती है मैं आपको ए टू सारी जानकारी देते रहता हूं। इसीलिए आपको फोकस करना है फिजिकल के ऊपर, इसके साथ डीवी के ऊपर। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के ऊपर भी एक अलग वीडियो लाने वाला हूँ, पार्ट टू इसका वीडियो आएगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को डॉक्यूमेंट अभी प्रॉब्लम है, कितनी वैलिडिटी होती है, ये क्या होता है, वो क्या होता है, उसकी भी ए टू जेड सारी जानकारी मिलेगी भैया, पूरा सब कुछ मिलेगा, टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। आप बस तैयारी करो फिजिकल की। और फिजिकल के लिए बहुत सारे बच्चे परेशान है कि भैया फिजिकल टाइम नहीं बचा, पंद्रह दिन बारह दिन का टाइम बचा, हमारा टाइम नहीं आ रहा, बारह दिन तेरह दिन के अंदर फिजिकल कैसे क्वालिफाई करें, तो उसके ऊपर एक बहुत जल्दी आपको स्ट्रेटेजी वीडियो आएगी, टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। मैंने आपको ए टू जेड सारी जानकारी दे दी है फिजिकल से लेकर मेडिकल तक की। और कुछ डाउट रह गया हो इस वीडियो के अंदर तो मैं आपको बताओ, मैं आपकी सारी दोस्तों डाउट क्लियर कर दूंगा, कोई भी आपको टेंशन की जरूरत नहीं है। भैया मैं तो एक ही चीज कहना चाहता हूं कि तेईस सितंबर से लेके, ठीक है, आपके आठ नवंबर तक फिजिकल मेडिकल डॉक्यूमेंटेशन सब कुछ कराया जाएगा। इतने दिन के अंदर दुनिया को छोड़ दो, बस मेहनत पे विश्वास करो, अपने अंदर जो भी प्रॉब्लम है उसको ठीक कराओ। रनिंग में प्रॉब्लम है तो रनिंग को भैया ठीक करो, तंदुरुस्त करो और अपने आप को फिट महसूस करो। और जब मेडिकल और फिजिकल देने जाओ तो इस घमंड के साथ जाना कि मुझे इस बार फौजी बन के आना है, मुझे इस बार बीएसएफ, सीआरपीएफ, आईटीबीपी ज्वाइन करना है। क्योंकि देखिए आपके नौकरी के आस में ना आपके घर वाले कब से इंतजार कर रहे हैं, उन्हें बस आस है कि मेरा बेटा मेरा किस्मत बदलेगा, मेरा बेटी मेरी किस्मत बदलेगी और यही लोग दोस्तों मेरी गरीबी को दूर करेंगे। तो अपने फैमिली के लिए आपको सेक्रीफाइस करना पड़ेगा और अपने फैमिली के लिए आज आपको मेहनत करना पड़ेगा। हार मानने का मौका बहुत बार आएगा, बहुत बार फेल होने का मौका आएगा, पर अभी जो मौका है ये सक्सेस होने के लिए आया हुआ है, तो इस मौके का फायदा उठाओ, सक्सेस होके दिखाओ। दुनिया के लोग बोलते हैं ना कि तुम कुछ नहीं कर पाओगे, तो भैया लोगों की बातों में रहोगे तो भैया भी परेशान हो जाओ। क्योंकि मैं तो सिंपल सा रोग है कि भैया देखिए लोगों का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है क्या जानते हैं, दुनिया का सबसे बड़ा रोग कि क्या कहेंगे लोग, तो लोग के चक्कर में मत पड़ो, अपनी मेहनत पे विश्वास करो। और जब जब अपनी मेहनत पे आप विश्वास करोगे तो मेहनत का डंका बजेगा, और जिस दिन मेहनत का डंका बजेगा उस दिन दुनिया को देखना पड़ेगा। याद रखना मेरे दोस्त, सक्सेस हो गए ना तो लाखों लोग आएंगे आपके पास कि भैया मैं तो जब ये बच्चा घूमता था ना बचपन में लंगा होके, तो मुझे लगता था कि ये आईएएस ऑफिसर बनेगा, ये फौजी पैदा हुआ था बचपन से ही, दौड़ता था तो ऐसे लगता था कि मिल्खा सिंह दौड़ रहा है। और अगर आपका नौकरी नहीं हुआ तो क्या बोलेंगे पता है, जब ये दौड़ता था तो मुझे लगता था ये चोर बनेगा साला। अब देखिए सच में चोर बन रहा है, करेगा क्या, लेबर है, लेबर का बच्चा लेबर बनेगा, कुल्ली का बच्चा कुल्ली बनेगा, ये कर क्या सकता है। रोड पे घूम रहे हो, अच्छा काम भी करोगे तो लोग बोलेंगे चोरी कर रहा था, मैंने देखा इसे, कुछ काम करने लफुआ है।
ठीक है, सरकारी नौकरी की तैयारी करने वाला बच्चा किसी को पसंद नहीं है, लेकिन एक बार सरकारी नौकरी हो जाए तो दुनिया में हर किसी को सरकारी नौकरी वाला बंदा पसंद है, लेकिन सरकारी नौकरी की तैयारी करने वाला बंदा किसी को पसंद नहीं है, किसी को पसंद नहीं है। ठीक है, स्ट्रगल करता हुआ इंसान किसी को नहीं चाहिए, लेकिन एक सक्सेस हुआ, सक्सेसफुल हुआ इंसान हर किसी को चाहिए। यही तो दुनिया की रीत है मेरे दोस्त। आपने कभी देखा है मेहनत करते हुए इंसान कोई सपोर्ट में खड़ा हुआ? कभी नहीं। लेकिन एक बार वो इंसान मेहनत करके सक्सेसफुल हो जाए तो उसके पीछे लाखों लोग आ जाते हैं। वही तो मैं कहता हूँ, एक स्ट्रगल करता हुआ इंसान के पीछे कोई नहीं खड़ा होता, और भैया एक सक्सेसफुल इंसान के पीछे हर कोई खड़ा होता है, चाहे वो औरत हो, चाहे वो पैसा हो, चाहे वो समाज हो। ये समाज भी उसकी इज्जत करता है, इसके पास पैसा होता है, पावर होता है, धन होता है, दौलत होता है। ये बेरोजगार लोग की इज्जत नहीं करता ये समाज। ये समाज बहुत घटिया है और मैं इस, इसलिए इस समाज के मैं बिल्कुल भी परवाह नहीं करता। दुनिया में क्या कहेंगे लोग उससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मुझे फर्क इससे पड़ता है कि मुझे देखने वाले बच्चे मोटिवेट है कि नहीं, मुझे देखने वाले बच्चों को रियल इन्फॉर्मेशन मिल रही है कि नहीं, मुझे देखने वाले बच्चे सिलेक्शन लेके आएंगे कि नहीं आएंगे। मैं चाहता हूं कि जिस दिन SSC GD का फाइनल रिजल्ट आए, मेरा कमेंट सेक्शन भर जाना चाहिए कि सौरभ भैया selected BSF, CRPF, ITBP, SSB, selected, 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 खाली इस टाइप का मैसेज आना चाहिए। तो उस टाइम में प्राउड फील होगा कि साला जब एक गरीब का बच्चा कुछ बनता है ना तो सबसे ज्यादा खुशी तो मुझे होती है। किसी को हो ना हो अलग बात है कि मुझे बहुत ज्यादा प्राउड फील होता है कि भैया मेरी वीडियो देखे कुछ बच्चे ऐसे भी इंस्पायर हुए और आज बहुत बड़े मुकाम पे है। खुशी लगता है जब आप मैं किसी भी ट्रेनिंग सेंटर वगैरह पे जाता हूँ, जब 10 बच्चे मुझे घेर लेते हैं और कहते हैं सौरभ भैया आपको देख के मैं बहुत ही मोटिवेट था, मुझे पढ़ने का मन नहीं करता था, बट आपको देख के मैं मोटिवेट हुआ और आज मैं इस पोजीशन में हूँ। तो खुशी लगता है एक अलग चीज से, और वो जो खुशी है उसको मैं बयान नहीं कर सकता। और मैं चाहता हूं कि इस बार हर कोई फौजी बने और हर गरीब का बच्चा भैया इस बार कोई ना कोई फौज में जाए और सिलेक्शन लेके आए। सीआरपीएफ, आईटीबीपी, एसएसबी बोलने वाले बहुत बोलेंगे, जलने वाले जलते रहेंगे, पर भैया मैं तो सिंपल कहता हूँ, जलो मत, बराबरी करो। दे दी है, कुछ भी डाउट है कमेंट सेक्शन खुला है, आप मुझे कमेंट कर देना। मिलते हैं आपको दूसरी वीडियो में ऐसी इंफॉर्मेटिव के साथ। बोलो भारत माता की जय, वंदे मातरम। लव you मेरे सारे भाइयों को, जय हिंद, जय भारत, जय भद्रकाली, जय वीर शिवाजी।